इस बार ये कदम डिजनी ने जान बूच कर नहीं उठाया इसके पीछे हाथ है डॉनल्ड ट्रम्प का क्योंकि डॉनल्ड ट्रम्प ने वेडनेस डे के दिन पूरे अमेरिका को बंद रखने की अनॉंसमेंट कर दी है और हर एक न्यूस चैनल वेडनेस डे के दिन एक ही टॉपिक कवर करने वाले है और वो टॉपिक है जॉज एच डव्लू बूश का फिनरल जिसे वेडनेस डे के दिन ही रखा गया है इस वज़े से अविंजर स्पोर के ट्वेलर को कर गया गया है डिले और अब इन सब मामलों में डिजनी पढ़ना नहीं चाहता इसलिए डिजनी ने सीधे सीधे अविंजर स्पोर फिल्म के ट्वेलर को डिले कर दिया ताकि वेडनेस डे के दिन डिजनी भी अपनी तरफ से जॉज एच डव्लू बुश को टिब्यूट दे सके तो मुझे लगता है डिजनी की तरफ से ये कदम काफी सोस समझ कर उठाये गया है और अब मुझे लगता है इससे वो गधे और भी जादा उफेंड हो जाएगे जो लोग बेट कर रहे थे अवेंजर स्पोर के ट्वेलर का और वो लोग उस वीडियो पर डिसलाइक करना शुरू कर दे और इन हेटर्स की गिंती काफी जादा कम है अगर आप कैप्टन मावल के ट्वेलर पर जाकर देखो तो आपको उस वीडियो पर लाइक्स की संख्या 5 लाग के उपर नज़र आएगी और डिसलाइक सिर्फ और सिर्फ 26,000 ही है तो इतने कम लोगों से मावल को कोई फर्क नहीं पढ़ने वाला है क्योंकि जो देट ट्वेलर को लेकर कन्फर्म की गई होगी उसी डेट के दिन फिल्म के ट्वेलर को रिलीस किया जाएगा और सकी अच्छी एक्स्पनेशन मैंने आपको कैप्टन मावल ट्रेलर 2 ब्रेकडाउन में की थी वेल तो जैसा कि अब आप सब को पता चल गया है कि अविंजर स्पोर के ट्रेलर को डिले कर दिया गया है झाल